एक ही प्रश्न है, हम क्या चाहते हैं? और जो हम चाहते हैं उसको पाना भी है। तो चाहना उद्देश्य है, पाना साध्य है, और इसके बीच में है साधन। कैसे पाएं? अब अपने जीवन को देखें तो हमारा प्रतिक्षण का कार्य उद्देश्य को पूरा करने हेतु ही है। चाहे वो नाम कमाने का हो, चाहे वो महान बनने का हो, कीर्ति पाने का हो, चाहे अबाधक शासन करने का हो, चाहे सुंदर बनने का हो, लक्ष्य बहुत बनाए, क्या यही उद्देश्य है? ना। यदि यही जीवन का उद्देश्य होता तो अब तक हम तृप्त हो गए होते। ये जीवन का उद्देश्य नहीं है। इसीलिए यदि इनसे कुछ दिन के बाद हमें दुख मिलता है तो हम परित्याग करने को भी राजी हैं, हम छोड़ने को राजी हैं, है ना? कोई बहुत सुंदर है, आपको रमणी चाहिए, सुंदर रमणी चाहिए, पीछे पीछे दौड़ रहे हैं, दस साल परिश्रम करने के बाद एक रमणी मिली और पाँच साल में ही शीतला हो गया, चेचक हो गया उसको, जो पहले समय में हुआ करता था, पूरा मुंह कुरूप हो गया या कोढ़ हो गया उसको, पूरा मुंह कुरूप हो गया। तो ये जो उद्देश्य था रमणी को पाना, ये पूर्ण हुआ, लेकिन फिर दुख क्यों हुआ? अब, अब पंद्रह साल बाद उसको आप जब देखते हैं कि दस साल प्रयास किया, पाँच साल में ये कुरूप हो गई, आप देखना पसंद नहीं करते, आपको दुख होता है, परित्याग को राजी हैं। अरे कुरूप ना भी हो तो भी एक स्त्री जिससे ब्याह किया पच्चीस साल बाद क्या वो अट्रैक्शन रहता है? वही दुख, वही अशांति, वही अतृप्ति। तो ये जीवन का उद्देश्य है ही नहीं। मैंने एक उदाहरण बताया आपको। इसीलिए जब वो चीज़ जो हम चाहते हैं वो नहीं मिलती तो जिन जिन साधनों को अपनाते हैं उनसे यदि दुख मिलने लगता है तो हम परित्याग को भी राजी हैं। इसीलिए इससे ये सिद्ध होता है कि हम कुछ और चाहते हैं। हम वो चाहते हैं जिसमें सुख अबाधक मिले, सदा को मिले।
और उसी सुख को पाना ही जीवन का धर्म है। हम इसी को पाने के लिए दिन रात दौड़ रहे हैं। चाहे नाम हो, कीर्ति हो, शासन करना हो, क्यों चाहते हो सुख मिल जाए, नहीं मिलता फिर वो दुख को परित्याग भी करना चाहते हैं, अर्थात हम परम सुख चाहते हैं। और परम सुख को पाने के लिए दौड़ना ही तो साधना है। तो मिला क्यों नहीं? यदि दौड़ रहे हैं तो मिला क्यों नहीं? उसका कारण है कि कहीं ना कहीं जो उद्देश्य पूर्ण करना है उस उद्देश्य को समझने में भूल कर बैठे। हम भूल कर बैठे। हम पी रहे हैं विष और चाह रहे हैं अमरत्व। अब बताइए, विष पीकर आज तक किसी को अमरत्व हुआ? हम पकड़े हैं अग्नि का पुंज या अग्नि रूपी लौह का खंड और चाह रहे हैं, सोच रहे हैं कि हमने शीतल ठंडा लौह का खंड पकड़ रखा है। अरे अग्नि का खंड है वो, वो लोहा अग्नि का है, उसको तुम शीतल मान के चल रहे हो, वो तुम्हारी मूर्खता है। सुख कैसे मिलेगा? विष पी रहे हो, कहते हो अमर हो जाएंगे, धोखा है, भ्रांति है, उद्देश्य को गलत समझे हो। सीमित वस्तुओं में असीम सुख की खोज कर रहे हो, स्थूल जड़ में परम चेतन को खोज रहे हो, मूर्खता है। कैसे मिलेंगे बताइए ना? तो उद्देश्य में भूल हो रही है ना। जब उद्देश्य ही गलत हो गया, उद्देश्य सही सही समझा नहीं जीवन का, इसीलिए जो सीमित है उसी में हम असीम सुख के लिए दिन रात दौड़े जा रहे हैं, यहीं पर तो भूल हो गई। तो जब भूल हो जाती है तो वो साधना गलत हो जाती है। सही उद्देश्य जो समझ लेगा, जीवन का सही उद्देश्य परम सुख को पाना है, तो फिर सही उद्देश्य तो सही दिशा, फिर सही साधना। हमारा काम है साधना करना। यदि सही सही साधना कोई जीव करेगा तो भगवत धर्म रूपी कृपा स्वयमेव होगी अपने आप। ऐसा नहीं हो सकता कि आप ना करें और वो कृपा करें, वो धर्म है ना। तो हम यदि धर्म का पालन करेंगे तो भगवान अपने धर्म का पालन करेंगे। बाकी भगवान को याद दिलाने की आवश्यकता ही नहीं है। हम तो नहीं कर रहे, फिर भी अनवरत भगवान अपने धर्म का पालन कर रहे हैं। कौन से धर्म का पालन भगवान नहीं कर रहे? हमारे नसों में जो प्राणवायु है, धमनी में जो खून दौड़ रहा है, हृदय धक धक कर रहा है, ये क्या है? हमें मनुष्य शरीर मिला है, ये क्या है? कृपा ही तो है। इससे बड़ी और क्या कृपा होगी कि हमें उन्होंने भगवत प्राप्ति के अधिकार वाला शरीर दिया है। इससे बड़ी और क्या कृपा। आप चार्ज नहीं लगा सकते भगवान पर कि भगवान हम पर कृपा नहीं करते, ये हमारी उद्दंडता होगी, मूर्खता होगी। भगवान तो कृपा ही कर रहे हैं, आप उन्हें उनका धर्म नहीं बता सकते। आप बोलो ना बोलो, वो कृपा कर ही रहे हैं। हम जिंदा हैं, कृपा। हम क्या खा रहे हैं? अन्न, कृपा। अन्न मैंने या आपने नहीं बनाया। पृथ्वी, जल, तेज, वायु, आकाश, ये कृपा ही तो है, और क्या है? जिंदा रहने के लिए इन सब की आवश्यकता है। एक सेकंड को भी कोई चीज इधर से उधर नहीं हो सकती, प्रलय हो सकता है, अर्थात अकाल पड़ सकता है, कुछ भी हो सकता है, लेकिन युगों में परिवर्तन भी हो सकता है, लेकिन प्रकृति में कोई अंतर नहीं आएगा। पानी पानी रहेगा, वायु वायु रहेगी, अग्नि अग्नि रहेगी, आकाश आकाश रहेगा, उसमें कोई परिवर्तन नहीं होगा। यही तो कृपा है। तो भगवान कृपा कर रहे हैं, करेंगे, वो कृपा के ही स्वरूप हैं। तो उन्हें अपने धर्म पालन के हेतु हमें कहने की आवश्यकता नहीं। हमें जानना है हमारा वास्तविक धर्म क्या है, और वास्तविक धर्म जीव अपने आप जान नहीं सकता। कभी अच्छे संस्कार से जीव पर अनुकंपा होती है हरि की, दृष्टिपात करते हैं प्रेम पूर्वक, सोए को जगाते हैं और कहते हैं, तेरे इस मानव देह की जीवन यात्रा में चलो इस बार तुम्हें मैं अपने प्रिय से मिला देता हूँ, तुम पर अनुकंपा करता हूँ। फिर अनुकंपा यानी कृपा, फिर कृपा आ गई, ये विशेष कृपा होती है और हमें फिर भगवत प्राप्ति कराने वाले संत मिलते हैं। संत तो बहुत हैं जगत में, लेकिन भगवत प्राप्ति कराने वाले संत की आवश्यकता है हमें, जो हमें भगवत प्राप्ति कराने की ताकत रखते हों, जिनके पास वो परम शक्ति हो।